जब तक राम सेतु है वो दुनिया को विश्वास दिलाता रहेगा कि जब जब किसी स्त्री का अपहरण होगा, एक श्री राम समुद्र को बांधकर अपनी वानर सेना के साथ आएगा और हर रावण का विनाश होगा।
वो अपने रखवाले को खो चुके हैं।
उन्हें लगता है हम टूट चुके हैं, पर यह उनकी गलतफहमी है।
सुपरस्टार Akshay kumar की फिल्म राम सेतु को बॉक्स ऑफिस पर आज कंप्लीट हो चुके हैं 19 दिन और फिल्म ने शुरुआती 19 दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस से डिसेंट कमाई कर ली है। वही दोस्तों इस हफ्ते रिलीज हुई amitabh Bachchan की फिल्म Unchai, हॉलीवुड की film Black Panther Wakanda Forever और पैन इंडिया फिल्म Yashoda ने भी शुरुआती दो दिनों में बॉक्स ऑफिस से ठीक ठाक कमाई कर ली है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऊंचाइया, ब्लैक पैंथर, Yashoda के दो दिनों के कलेक्शन के बारे में और Akshay kumar के राम सेतु के 19 दिनों के वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन के बारे में, और जानेंगे इन सभी फिल्मों ने दुनिया भर से अब तक कितने करोड़ रुपए कमा लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। सबसे पहले अगर बात करें पैन इंडिया फिल्म Yashoda के बारे में, जिस फिल्म में हमें देखने को मिल रही है samantha. वैसे तो यह फिल्म तमिल और तेलुगु में शूट हुई है, लेकिन फिल्म को हिंदी, कन्नड़ा और मलयालम में भी डब करके रिलीज किया है। बताना चाहूँगा दोस्तों Yashoda फिल्म को पीवीआर, आइनॉक्स, सिनेपोलिस कुछ जो बड़े बड़े मल्टीप्लेक्स चेन है वहां पर हिंदी वर्जन में नहीं रिलीज किया है, क्योंकि ये फिल्म सिर्फ चार हफ्तों बाद ही ओटीटी पर रिलीज होने वाली है। जबकि अगर कोई भी हिंदी फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज होगी तो मल्टीप्लेक्स चेन्स के मुताबिक उस फिल्म को ओटीटी पर आठ हफ्तों बाद रिलीज करना होगा, जिसके चलते ही दोस्तों यहाँ पर मल्टीप्लेक्स वालों ने Yashoda फिल्म के हिंदी वर्जन को नॉर्थ इंडिया में नहीं चलाया। तो गिने चुने सिंगल स्क्रीन और छोटे मोटे मल्टीप्लेक्स चेन्स में Yashoda फिल्म के हिंदी वर्जन को दिखाया जा रहा है।
पर
दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म के हिंदी में तो जो भी कलेक्शन हो, पर यह फिल्म तमिल और तेलुगु वर्जन में एक शानदार कमाई कर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि लगभग 45 करोड़ के बजट में बनी फिल्म Yashoda ने अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन किया है तीन करोड़ पचास लाख रुपए। वही दोस्तों फिल्म को जो रिव्यूज मिले हैं वो सुपर पॉजिटिव है, जिसके चलते फिल्म की सेकंड डे की ऑक्यूपेंसी में एक बड़ा ग्रोथ आया और फिल्म सुबह के शो में ही काफी अच्छी होल्ड बना के रखी है। तो जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक Yashoda अपने दूसरे दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है चार करोड़ पचास लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों Yashoda फिल्म का शुरुआती दो दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है आठ करोड़ रुपए, वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन नौ करोड़ बावन लाख रुपए। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म दो दिनों में ओवरसीज मार्केट से लगभग तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई कर रही है।
इसी के साथ दोस्तों Yashoda का दो दिनों के अंदर वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो रहा है तेरह करोड़ दो लाख रुपए। तो दो दिनों में फिल्म के कलेक्शन डिसेंट है। कल संडे भी कलेक्शन में एक बड़ा जंप आ सकता है और फिल्म को रिव्यूज पहले से ही पॉजिटिव मिले हैं, यानी कि दोस्तों Yashoda फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट होने को तैयार है। वही अब अगर बात करें बॉलीवुड की फिल्म Unchai के बारे में, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है सूरज बड़जात्या ने और इस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं mega star amitabh Bachchan sir, उनके साथ में है बोमन ईरानी, अनुपम खेर। फिल्म में डेनिस सर का भी एक स्पेशल कैमियो देखने को मिल रहा है। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म को जो रिव्यूज मिले हैं वो सुपर पॉजिटिव है और फिल्म की जमकर तारीफ की है ऑडियंस और क्रिटिक्स सभी ने। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इतनी अच्छी फिल्म होने के बावजूद भी इस फिल्म को जो स्क्रीन से वो कम मिली थी और फिल्म के जो कलेक्शन है वो पहले दिन उम्मीद से कम आ रहे हैं। हालांकि दूसरे दिन फिल्म के कलेक्शन में एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि Unchai फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया से नेट कलेक्शन लगभग दो करोड़ का किया, वहीं दूसरे दिन ये film India net collection दो करोड़ पचास लाख रुपए का कर रही है। इसी के साथ दोस्तों ऊंचाइयों का दो दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन चार करोड़ पचास लाख रुपए का हो रहा है, वहीं इंडिया ग्रॉस कलेक्शन पांच करोड़ चौंतीस लाख रुपए। तो दोस्तों फिल्म का बजट जहां लगभग चालीस करोड़ रुपए है, उस हिसाब से देखे जाए तो ऊंचाइयों को बॉक्स ऑफिस पर हिट होने के लिए मिनिमम पचास करोड़ की रेंज में कलेक्शन करना होगा। तो दो दिनों में तो फिल्म का कलेक्शन काफी कम है, पर उम्मीद कर सकते हैं कि अच्छे रिव्यूज के चलते यह फिल्म कल संडे और उसके बाद वीक डेज में भी एक डिसेंट कलेक्शन कर सकती है। वही दोस्तों बात करें हॉलीवुड की one of the biggest film Black Panther Wakanda Forever के बारे में, तो इस फिल्म को पब्लिक की तरफ से जो रिव्यूज मिले हैं वो मिक्स टू पॉजिटिव है, यानी कि ज़्यादातर लोगों को फिल्म पसंद आई है। लेकिन दोस्तों जैसा हम सब ने सोचा था कि यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पहले दिन चौदह से पंद्रह करोड़ की कमाई करेगी, उस तरह का कलेक्शन फिल्म का पहले दिन निकल के नहीं आया और यहाँ पर Wakanda Forever ने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अंडर परफॉर्म किया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना था चाहूँगा कि Black Panther Wakanda Forever ने पहले दिन इंडिया से नेट कलेक्शन लगभग ग्यारह करोड़ का किया, पर अच्छी बात यह है कि फिल्म के कलेक्शन में दूसरे दिन ड्रॉप नहीं आया, बल्कि सेकंड डे फिल्म के कलेक्शन में एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिल चुका है। तो जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक Wakanda Forever ने अपने दूसरे दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है लगभग बारह करोड़ पचास लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों Wakanda Forever का दो दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है तेईस करोड़ पचास लाख रुपए, वहीं इंडिया ग्रॉस कलेक्शन सत्ताईस करोड़ नब्बे लाख रुपए। तो फिल्म ने दो दिनों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर डिसेंट कमाई की है और कल है संडे, तो फिल्म के कलेक्शन में एक बड़ा जंप आ सकता है। हालांकि दोस्तों फिल्म के जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है उसकी ऑफिशियल रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। शाम तक शायद इस फिल्म के जो ऑफिशियल कलेक्शन है वो ओवरसीज मार्केट से वो भी आ जाएंगे। तो कल के वीडियो में मैं आपको इस फिल्म के जो वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन है वो भी बता दूंगा। वही अब अगर बात करें दीपावली के मौके पर रिलीज हुई सुपरस्टार Akshay kumar की फिल्म राम सेतु के बारे में, तो दोस्तों राम सेतु फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर आज 19 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर दो हफ्तों में ठीक ठाक कमाई की और तीसरे हफ्ते में कई सारी फिल्में रिलीज हो चुकी है, जिसके चलते इस फिल्म की जो स्क्रीन है वो काफ़ी कम कर दी गई है। लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि कम स्क्रीन होने के बावजूद भी Ramsetu film daily box office पर ठीक ठाक कमाई करती जा रही है। जी हाँ दोस्तों, पिचासी करोड़ के बजट में बनी फिल्म राम सेतु, जिस फिल्म में Akshay kumar के साथ हमें देखने को मिले थे सत्यदेव, नुसरत और जैकलिन फर्नांडिस। बात की जाए फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों राम सेतु फिल्म ने शुरुआती सात दिन यानी कि पहले हफ्ते में इंडिया नेट कलेक्शन किया था उनसाठ करोड़ रुपए का। वही दोस्तों फिल्म ने शुरुआती दस दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया था 67 करोड़ रुपए। वही दोस्तों यहां पर राम सेतु फिल्म ने शुरुआती सत्रह दिन इंडिया से नेट कलेक्शन कर लिया था चौहत्तर करोड़ दस लाख रुपए का। अब बात करें फिल्म के तीसरे वीकेंड कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों यहां पर राम सेतु फिल्म ने अपने अट्ठारहवें दिन यानी कि कल शुक्रवार के दिन इंडिया नेट कलेक्शन किया है साठ लाख रुपए का। वही दोस्तों ये फिल्म उन्नीसवें दिन यानी कि आज इंडिया से नेट कलेक्शन कर रही है लगभग 80 लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों यहां पर राम सेतु फिल्म का शुरुआती 19 दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है पिचहत्तर करोड़ पचास लाख रुपए। वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन उनबे करोड़ पिचासी लाख रुपए। बात की जाए इस फिल्म के वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों Ramsetu film world wide market में 100 करोड़ के आंकड़े के बिल्कुल पास आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि राम सेतु फिल्म का शुरुआती 19 दिनों में जो वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन है वो एस्टिमेट हो चुका है निन्यानवे करोड़ तीस लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म को 100 करोड़ के आंकड़े में एंट्री लेने के लिए सिर्फ 70 लाख रुपए की कमाई और करना होगी, जो कि ये फिल्म कल यानी कि संडे कर जाएगी और कल राम सेतु फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन 100 करोड़ रुपए को भी पार कर जाएगा।